Hello friends and dear students, आपकी CBSE की एग्ज़ाम शुरू हो चुकी है और आपका ज्योग्राफी का पेपर भी जल्दी होने वाला है, इसलिए मैं आपको परीक्षा से संबंधित 3 मार्क्स के सेक्शन बी प्रश्न संख्या 18 से 23 तक के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। इन सभी प्रश्नों को ध्यान से देखना है और समझना है। इनमें से कुछ प्रश्न आपके ज्योग्राफी के पेपर में आएंगे। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं इम्पोर्टेंट और उपयोगी प्रश्न उत्तर। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 18, यह सोर्स बेस्ड होगा। सोर्स बेस्ड का मतलब है कि ये पैसेज दिया गया होगा, उसको आपको ध्यान से पढ़ना है और उसके बाद में इसके नीचे उत्तर दिए गए हैं, उनके सॉरी क्वेश्चन दिए हैं, उनके आपको उत्तर देने हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, दिए गए स्रोत को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब हम इसको एक बार पढ़ लेते हैं कि उपलब्ध जल संसाधन तेजी से कम हो रहे हैं। देश की प्रमुख नदियां आमतौर पर पहाड़ी क्षेत्रों में कम घनी आबादी वाले ऊपरी हिस्सों में बेहतर जल गुणवत्ता बनाए रखती हैं। मैदानी इलाकों में सिंचाई, पीने, घरेलू और औद्योगिक उद्देश्यों के लिए नदी के पानी का गहनता से उपयोग किया जाता है, यानी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। कृषि मतलब खेती, उर्वरक और कीटनाशक दवाएं, घरेलू जिसमें ठोस और तरल अपशिष्ट मतलब गंदगी और औद्योगिक अपशिष्टों को मतलब जो कारखाने हैं उनके कचरा को ले जाने वाली नालियां नदियों में मिलती हैं। नदियों में प्रदूषकों की सघनता मतलब ज़्यादा विशेष रूप से गर्मी के मौसम में बहुत अधिक रहती है, जब पानी का प्रवाह कम हो जाता है। नदी में पानी का प्रवाह कम हो जाता है तो उसमें प्रदूषण, नदी प्रदूषण ज़्यादा होता है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सहयोग से 507 स्टेशनों पर राष्ट्रीय जलीय संसाधनों में की गुणवत्ता की निगरानी कर रहा है। इन स्टेशनों से प्राप्त आंकड़ों से पता चलता है कि जैविक और जीवाणु प्रदूषण नदियों के प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। कौन सा? जैविक और जीवाणु प्रदूषण। आगे और है इसमें यमुना नदी और इटावा के बीच, यमुना नदी दिल्ली और इटावा के बीच देश की इसमें सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी है। अन्य गंभीर रूप से प्रदूषित नदियां हैं अहमदाबाद में साबरमती, लखनऊ में गोमती, काली नदी, अडियार, क्रूम यानी संपूर्ण खंड में, मदुर में वैगई और हैदराबाद में की मूसी और कानपुर में और वाराणसी में गंगा नदी, ये सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदियां हैं। भूजल के विभिन्न भागों में भारी या जहरीली धातुओं, फ्लोराइड और नाइट्रेट की उच्च सांद्रता के कारण प्रदूषण हुआ है। अब ये हमने पढ़ लिया है पैसेज, अब इसके आपको पढ़ के उत्तर देने हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि उपलब्ध जल संसाधनों का तेजी से क्षरण हो रहा है, क्यों हो रहा है? इसका उत्तर आपको देना है। तो इसका उत्तर है कि जब जल प्रदूषण तब होता है जब जहरीले पदार्थ जल में, जैसे जल निकाय होते हैं कि जैसे झील, नदियाँ, महासागर आदि में प्रवेश कर जाते हैं और उसमें घुल जाते हैं, पानी में निलंबित हो जाते हैं या जमा हो जाते हैं, इससे पानी की गुणवत्ता खराब हो जाती है। यही सबसे बड़ा कारण है। नेक्स्ट है क्वेश्चन है दूसरा कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी सीपीसीबी की मुख्य भूमिका क्या है, उसके बारे में आपको बताना है। तो सीबीसी सीपीसीबी यानी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड प्रा, का प्राथमिक उद्देश्य, पहला उद्देश्य या लक्ष्य है कि स्वच्छता को बढ़ावा देना और कुओं और जलधाराओं, जलधाराओं मतलब जहाँ से पानी आता है, नदी है, झील है, तालाब है, इस तरह में पानी की शुद्धता को बनाए रखना या बहाल रखना है। अब इसी से में से तीसरा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विशेषकर गर्मी के मौसम में नदियों में प्रदूषकों की सघनता बहुत अधिक क्यों रहती है? तो आपने जैसे पढ़ा कि गर्मियों में नदियों में पानी की क्या कमी हो जाती है, तो उससे कृषि उर्वरक और कीटनाशक, घरेलू जैसे ठोस और तरल अपशिष्ट और औद्योगिक अपशिष्ट को ले जाने वाली नदियों में मिल जाते हैं। नदियों में प्रदूषकों की सघनता मतलब ज़्यादा हो जाते हैं और पानी कम होता है, क्योंकि विशेष रूप से गर्मी के मौसम में बहुत अधिक रहती है जब पानी का प्रवाह कम होता है, पानी कम होता है और उसमें प्रदूषक ज़्यादा होते हैं तो उससे ज़्यादा प्रदूषण होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह भी स्रोत बेस आधारित ही है, लेकिन यह मानचित्र के माध्यम से आपसे पूछा गया है या मानचित्र दिया गया है, इसको आपको ध्यान से देखना है और फिर इसके उत्तर आपको देने हैं। तो मैं आपकी आसानी के लिए इसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स भी आपके सामने रख दिए हैं, तो उनको आप एक बार ज़रूर देखें। ये मैप है, इसमें एक नहर दी गई है और इसके बारे में आगे प्रश्न पूछे जाएंगे, तो मैं इसके बारे में एक बार बता देता हूँ आपको। यह नहर अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। दूसरी विशेषता, इसका निर्माण संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा किया गया है। अब आपको समझ में आ रहा है कि कौन सी नहर है, क्या है। नेक्स्ट, इसकी लंबाई लगभग बहत्तर किलोमीटर है। इस नहर का निर्माण चार मई उन्नीस सौ चार को शुरू हुआ था और इस नहर का निर्माण पूरा हुआ चौदह अगस्त उन्नीस सौ चौदह को और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौदह को यह जलपोतों के आवागमन हेतु खोल दी गई थी। ठीक है, ये इसकी प्रमुख विशेषताएं आपको बता दी गई हैं। अब आगे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनके आपको उत्तर देने हैं।
अब पहला प्रश्न पूछ रहा है कि मानचित्र में दिखाई गई नहर का नाम आपको बताना है। तो मानचित्र में जो दिखाई गई नहर है वो कौन सी है? तो ये नहर आपको ये, ये वाली नहर है, इस बताना है। तो आपको समझ में आ गया है कि कौन सी है। तो इस नहर का नाम है पनामा नहर। कौन सा? पनामा नहर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नहर के दोनों ओर दो बंदरगाहों के नाम लिखिए या बताइए कौन कौन से बंदरगाह हैं। तो फिर आपको देखना है। तो यह है, एक है कोलोन बंदरगाह और दूसरा है पनामा बंदरगाह। कोलोन है अटलांटिक महासागर के किनारे और पनामा बंदरगाह है या पत्तन है प्रशांत महासागर के किनारे। तो दो क्वेश्चन आपको तैयार हो गए। तीसरा भी इसी में है, आपको ध्यान से देखना है कि पनामा नहर की लंबाई कितनी है, जो आपको मैप में दी गई है। आपने ध्यान से देखा होगा तो आपको पता चल गया कि पनामा नहर की लंबाई लगभग 72 किलोमीटर है। और वहाँ दिखाया गया वही इसमें आपको बता देना है कि इसका निर्माण 4 मई 1904 को हुआ था, इसका <clears throat> शुरुआत, और 14 अगस्त 1914 को पूरा और 15 अगस्त 1914 को यह क्या किया, पब्लिक के लिए खोल दी गई थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महानगरीय शहर और मेगा शहर क्या हैं। भारत के महानगरीय शहरों और मेगा शहरों में से प्रत्येक के दो दो उदाहरण देकर आपको स्पष्ट करना है, बताना है। तो महानगरीय शहर 10 लाख से 50 लाख के बीच की जो आबादी होती है, जो जनसंख्या वाले शहर हैं, उनको क्या कहा जाता है? महानगरीय शहर कहा जाता है। और दुनिया में 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहर हैं, उनको क्या कहलाते कहते हैं? मेगा शहर। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। अब है कि महानगरीय शहर के उदाहरण और महा मेगा शहर के उदाहरण। तो महानगरीय शहर जैसे भारत में सूरत है, कानपुर है, जयपुर है और लखनऊ है, ये क्या है? महानगरीय शहर है। और मेगा शहर, मेगा शहर में मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद और अहमदाबाद आदि शामिल हो गए हैं। इनकी जनसंख्या कितनी है? 50 लाख से ज़्यादा है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि शुद्ध बोए गए क्षेत्र और सकल फसल क्षेत्र के बीच में आप किस तरह से अंतर स्पष्ट कर सकते हैं, ये क्या है? तो एक तो आपको यह ध्यान रखना है कि शुद्ध बोया गया क्षेत्र पूछा जाए आपसे या निवल बोया गया क्षेत्र पूछा जाए, दोनों एक ही होते हैं। यदि शुद्ध पूछा जाए या निवल पूछा जाए, दोनों एक हैं। अब इनको हम एक तरह से इनकी पहले परिभाषा देख लेते हैं और उसके बाद में आपको अंतर समझ में आ जाएगा। तो निवल बोया गया क्षेत्र वह भूमि जिस पर फसलें उगाई व काटी जाती हैं, उससे कुल बोया गया क्षेत्र या निवल क्षेत्र है, इसमें एक बार से अधिक, सॉरी एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कि निवल बोया गया क्षेत्र वह भूमि जिस पर फसलें उगाई व काटी जाती हैं उसे निवल बोया गया क्षेत्र अथवा शुद्ध बोया गया क्षेत्र कहते हैं। अब बात करते हैं सकल फसल क्षेत्र या सकल बोया गया क्षेत्र, दोनों ही एक बात है। तो यह कुल बोया गया क्षेत्र है, इसमें एक बार से अधिक बार बोए गए क्षेत्र को उतनी ही बार जोड़ा जाता है जितनी बार उस पर फसल उगाई जाती है। इस तरह से मतलब कहने का मतलब है कि निवल बोया गया क्षेत्र है कि एक बार जो फसल बोई जाती है उसको शुद्ध या निवल क्षेत्र कहते हैं, और सकल में जितनी भी बार हम बोएंगे उसको जोड़ दिया जाता है। इसमें मैं आगे थोड़ा सा आपको स्पष्ट कर दूंगा। तो इस तरह से सकल बोया गया क्षेत्र शुद्ध बोया गए क्षेत्र से अधिक होता है, क्योंकि इसमें बार बार रिपीट होता है, वो जुड़ता चले जाता है। अब उदाहरण के लिए आप समझ सकते हैं कि तीन हज़ार छियालीस लाख हेक्टेयर से ज्ञात कुल क्षेत्र में से शुद्ध बोया गया क्षेत्र है चौदह हज़ार ग्यारह लाख, तीन हज़ार छियालीस में से चौदह सौ वन फोर डबल इलेवन, चौदह सौ ग्यारह लाख हेक्टेयर है। यह क्या है? यह है कुल क्षेत्रफल, शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल, जो यह कुल क्षेत्रफल का 46.32 है। अब उदाहरण के लिए हम इसको फिर से समझ सकते हैं कि यदि एक वर्ष में कुल बुआई क्षेत्र पाँच हेक्टेयर का उपयोग करते हैं हम और उस पर हम दो बार फसल उगा देते हैं तो क्या होगा, फाइव हेक्टेयर प्लस फाइव, तो यह कितना हो जाएगा टेन। तो फाइव हेक्टेयर तो क्या होगा आपका बोया गया क्षेत्र, और सकल हो जाएगा टेन हेक्टेयर। ठीक है, शुद्ध बोए गए क्षेत्र का वितरण एक समान नहीं है। उत्तरी मैदानों में यह बहुत अधिक है, पंजाब में यह चौरासी परसेंट एटी फोर परसेंट है, मिजोरम में यह थ्री पॉइंट वन प्रतिशत है, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में उच्च सकल फसली क्षेत्र है। उच्च का मतलब इसमें कई बार फसलें बोई जा सकती हैं, लेकिन राजस्थान में कम सकल फसली क्षेत्र है, यानी यहाँ पर सिंचाई की कमी है, पानी की कमी है, इसलिए यहाँ फसल एक बार ही होती है, लोग बाग बारिश पर निर्भर रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कृषि के लिए सिंचाई के महत्व की व्याख्या कीजिए, या फिर आपको दूसरा पूछा जा सकता है कि पवन ऊर्जा के दो लाभ बताइए। भारत में पवन ऊर्जा के विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियों वाले चार राज्यों का उल्लेख कीजिए, मतलब उनका नाम भी बताना है। तो ये दोनों अलग-अलग प्रश्न हैं, लेकिन आपको इस तरह से पूछा जा सकता है।
तो आपको सबसे पहले भारत में कृषि के सिंचाई क्षेत्र के महत्व के बारे में हम बात करते हैं, उसके बारे में बताएंगे। फिर दूसरा पवन ऊर्जा के बारे में। तो सूखे और अकाल पर नियंत्रण, अपर्याप्त, अनिश्चित और अनियमित वर्षा कृषि में अनिश्चितता का कारण बनती है, क्योंकि मानसून की कोई निश्चित नहीं है, कभी ज़्यादा होता है, कभी कम होता है, कभी पहले आता है, कभी बाद में आता है। तो मानसून के दौरान भी देश के कई हिस्सों में वर्षा बहुत कम और अविश्वसनीय होती है, यानी इसका कोई निश्चित नहीं है। कभी-कभी मानसून काफ़ी विलंबित यानी देरी से हो जाता है, जबकि कभी-कभी समय से पहले ही समाप्त हो जाता है, चला जाता है। यह देश के बड़े क्षेत्रों को सूखे की स्थिति में धकेल देता है। सिंचाई की मदद से सूखे और अकाल को प्रभावित ढंग से नियंत्रित किया जा सकता है। सिंचित भूमि पर उच्च उत्पादक, सिंचित भूमि पर उत्पादकता असिंचित भूमि की उत्पादकता से काफ़ी ज़्यादा होती है। ठीक है, अब तीसरा पॉइंट हम बात करते हैं कि बहुफसली खेती संभव सिंचाई सुविधाओं के प्रावधान से देश के अधिकांश क्षेत्रों में एक वर्ष में दो या तीन फसलें उगाई जा सकती हैं, जहां पर सिंचाई की सुविधा होती है। इससे कृषि उत्पादन और उत्पादकता में काफ़ी वृद्धि होगी। और नई कृषि रणनीति में भूमि का उच्च उपज कार्यक्रम में सफल कार्यान्वयन से कृषि उत्पादन में काफ़ी वृद्धि होती है। यह सिंचाई सुविधाओं के विस्तार के कारण संभव हुआ है। ये तो हम बात कर ली हमने कृषि की। अब क्वेश्चन था दूसरा कि पवन ऊर्जा के क्या लाभ हैं। तो पवन ऊर्जा है, यह हवा मुक्त है, हवा से चलती है और आधुनिक तकनीक से इसे कुशलता से पकड़ा जा सकता है। पवन टरबाइन बनने के बाद जो ऊर्जा पैदा होती है वह ग्रीन हाउस गैसों या अन्य प्रदूषकों के कारण नहीं बनती है। तीसरा, यद्यपि यह पवन टरबाइन बहुत ऊंचे हो सकते हैं और प्रत्येक टरबाइन भूमि का एक छोटा टुकड़ा ही घेरती हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं घेरती हैं। इसका मतलब है कि नीचे की ज़मीन का अभी भी हम कृषि के लिए प्रयोग कर सकते हैं। यह विशेष रूप से कृषि क्षेत्रों में होता है क्योंकि खेती को अभी भी जारी रखा जा सकता है। अब इनके लिए कौन से राज्य अनुकूल हैं? तो सबसे पहले राजस्थान है, यहाँ पर रेगिस्तान है, खुला एरिया है, तो यहाँ पर हवा बहुत तेज चलती है, तो यह पवन ऊर्जा। दूसरा गुजरात, यहाँ भी कच्छ का क्षेत्र है, ठीक है, सौराष्ट्र वगैरह, महाराष्ट्र है यहाँ भी, और कर्नाटक में। तो ये राज्य हैं, ये पवन ऊर्जा के लिए उपयुक्त राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि भारत में राज्य राजमार्गों की किन्हीं तीन विशेषताओं को बताइए। अब आपको यहाँ ध्यान ये देना है, अच्छी तरह से क्वेश्चन को समझना है। यहाँ लिखा हुआ है कि राज्य राजमार्ग, एक होता है राष्ट्रीय राजमार्ग, लेकिन यहाँ पर राज्य राजमार्ग लिखा है तो राज्य राजमार्ग के बारे में भी स्टेट हाईवे, ठीक है, उसके बारे में ही आपको बताना है, नेशनल हाईवे के बारे में नहीं बताना है। तो भारत में राज्य राजमार्गों की जो विशेषताएं वो इस तरह से हैं। इनका निर्माण और रखरखाव राज्य सरकारों द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। समझ में आया? पहला, ये राज्यों की राजधानी, जिला मुख्यालय और अन्य महत्वपूर्ण नगरों को जोड़ते हैं, स्टेट के ही, ठीक है। ये सड़कें राष्ट्रीय राजमार्गों से जुड़ी होती हैं, नेशनल हाईवे से ये जुड़ी होती हैं और ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर और अपनी कैपिटल, स्टेट की जो कैपिटल है उससे जुड़ी होती है। यह देश की कुल सड़कों की लंबाई का लगभग चार प्रतिशत है, ठीक है। और एक चीज़ और है इसको पहचानने के लिए कि इनके माइल स्टोन के ऊपरी हिस्से का रंग कैसा होता है, हरा होता है। माइल स्टोन समझते हो क्या होता है? जो किना रोड के किनारे पर जो पत्थर लगे होते हैं उसमें किलोमीटर लिखा होता है, उसे माइल स्टोन कहा जाता है। और उसके जो ऊपरी हिस्सा है वह हरा रंग का होता है, तो उसका मतलब है कि यह राज्य राजमार्ग है। और यदि पीला हुआ, उसके ऊपर का हिस्सा पीला होगा तो वह नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो इससे आपको यह पहचान हो जाती है कि यह कौन सा राजमार्ग है, ठीक है। तो ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। इसको ध्यान से देखना है और समझना है, कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है और इनको पढ़कर आप अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे आपको इस तरह की और भी इम्पोर्टेंट वीडियो मिलती रहे। मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। Thank you for watching my video. Have a nice day.